आपका हमारे चैनल पर स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि सत्तू का सेवन कैसे करना चाहिए। देखिए, सत्तू को ताज़े पानी में घोलना चाहिए, गर्म पानी में नहीं। आप उसमें छोटे छोटे प्याज वगैरह भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च डाल सकते हैं। सत्तू सेवन के बीच में पानी नहीं पिएं। इसे रात्रि में नहीं खाना चाहिए। सत्तू का सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए। इसका सेवन सुबह या दोपहर में एक ही बार करना चाहिए। सत्तू का सेवन दूध के साथ नहीं करना चाहिए। कभी भी गाढ़े सत्तू का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि गाढ़ा सत्तू पचाने में भारी होता है। पतला सत्तू आसानी से पच जाता है। इसे ठोस और तरल दोनों रूप में लिया जा सकता है। यदि आप चने के सत्तू को पानी, काला नमक और नींबू के साथ घोलकर पीते हैं तो यह आपके पाचन तंत्र के लिए फ़ायदेमंद होता है। सत्तू के सेवन से ज़्यादा तैलीय खाना खाने से होने वाली तकलीफ खत्म हो जाती है और तेल निकल जाता है। इसमें पोषण बहुत होता है, इसलिए बढ़ते हुए बच्चे को ये ज़रूर देना चाहिए। तो धन्यवाद, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।